आज सूरज यहाँ से निकला है या फिर यहाँ से निकला है, क्योंकि आज एवेंजर्स ने हम लोग को अपनी बर्थडे पार्टी में बुलाया है। ऐसा वैसे नॉर्मली होता तो नहीं है, मगर यार गाइस आज सुबह सुबह मुझे टोनी स्टार्क का मैसेज आया और आज टोनी स्टार्क का बर्थडे है और उसने मुझे सिंचन और चॉप को अपनी बर्थडे पार्टी में इनवाइट किया है। अरे यार हमें आज हम लोग कहाँ पे जाएंगे? सिंचन आज हम लोग टोनी स्टार्क के घर जाएंगे। अरे बट टोनी स्टार्क ने आपको क्यों बुलाया यार? क्योंकि आज चॉप टोनी स्टार्क हम लोग का बहुत ही ज्यादा पुराना दोस्त है और उसके घर में सारे के सारे एवेंजर्स आ चुके हैं, हम लोग को भी जाना होगा। अरे यार हम मगर हम लोग तो एवेंजर्स है नहीं। हाँ यार सिंचन हम लोग एवेंजर्स तो नहीं है, मगर हम लोग किसी एवेंजर से कम भी नहीं है। अरे मैं क्यों सुबह सुबह अपनी तारीफें कर रहे हो यार? सिंचन चॉप तुम लोग मेरे साथ चल रहे हो या फिर नहीं? अरे यार हम मुझे तो बर्थडे पार्टी बहुत ज्यादा पसंद है, मैं तो आपके साथ चलूंगा। चॉप तू चलेगा? अरे मैं चलूंगा ना, बहुत ज्यादा भूख लगे आप तो कुछ खाने को देते नहीं हो, वहाँ पे जाके कुछ ना कुछ खा लूंगा यार। अच्छा ठीक है चॉप, तू तो हर वक्त भूखा ही रहता है, फटाफट से तुम लोग बाहर आ जाओ। बाहर हम लोग की मस्त वाली गाड़ी भी खड़ी हुई है। अब जाहिर है हम लोग एवेंजर्स हाउस के अंदर जा रहे हैं, तो यार गाड़ी तो हम लोग के पास ओपी होनी चाहिए। अरे यार हम मैं तो आ गया। चॉप कहाँ पर है? अरे यार मैं चॉप बोल रहा कि मैं मुंह धोकर आऊंगा। हाँ वैसे आकर चॉप को मुंह धोना भी चाहिए। फटाफट से सिंचन गाड़ी के अंदर बैठ जा। अरे यार हाँ मैं ये तो बताओ कि आज किसका बर्थडे? सिंचन आज टोनी स्टार्क का बर्थडे। अरे बट टोनी स्टार्क बोले तो आयरन मैन यार। हाँ हाँ चॉप आयरन मैन का बर्थडे आज, और उसने मुझे तुझे और सिंचन को भी साथ लेकर आने के लिए बोला है। अरे यार हाँ आज तो बहुत ज्यादा मजा आएगा। हाँ ना सिंचन काफी ज्यादा मजा आने वाला है। एवेंजर्स के पास आएगा बहुत ही ज्यादा पैसे होते हैं। हम लोग जाके देखते हैं कि इन लोगों ने किस तरह की बर्थडे पार्टी का ऑर्गेनाइज किया है। अरे यार हाँ मेरी बर्थडे पार्टी भी बहुत ज्यादा ओपी थी। हाँ सिंचन मगर देख हम लोग के पास ज्यादा पैसे नहीं थे ना, मगर एवेंजर्स लोगों के पास काफी ज्यादा पैसे होते हैं। और आयरन मैन ने मुझे बोला कि सारे के सारे एवेंजर्स आ रहे हैं। अरे भाई कौन कौन होगा यार? मेरे ख्याल से तो चॉप बैटमैन होगा, हल्क होगा, हल्क बस्टर होगा, और बाकी तो हम लोग को जाके पता चलेगा कि कौन कौन आ रहा है। अरे भाई ऐसा ना हो कि टोनी स्टार्क हम लोग के साथ झूठ बोलो यार। नहीं नहीं यार चॉप वो झूठ क्यों बोलेगा, देख ये तो मुझे पता है कि आज उसका बर्थडे है। अरे यार हमने मगर पिछली बर्थडे के अंदर टोनी स्टार्क ने हम लोग को नहीं बुलाया था। मगर सिंचन देख तेरी बर्थडे पे भी हम लोगों ने उनको नहीं बुलाया था, तो हम लोग कोई भी कंप्लेन नहीं कर सकते हैं। हम लोग बस वहाँ पे जाएंगे, फटाफट से केक खाएंगे और फिर वापस आ जाएंगे। अरे भाई केक नहीं बर्गर वर्गर नहीं होगा क्या यार? होगा होगा चॉप, सब कुछ होगा। हम लोग ऑलमोस्ट टोनी स्टार्क मेंशन के पास ही हैं। अरे यार हमने मुझे तो बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट हो रही है। मुझे भी काफी ज्यादा एक्साइटमेंट हो रही है। हम लोग इतने अरसे बाद किसी की बर्थडे पार्टी में जा रहे हैं। अरे भाई बहुत मजा आएगा, मैं बहुत ज्यादा खाऊंगा यार। चॉप तेरा जितना मर्जी दिल करे तो उतना खा सकता है। हम लोगों ने मैप पे टोनी स्टार्क के घर की लोकेशन तो डाल दी है और लगभग हम लोग आधे मिनट में वहाँ पे पहुंच जाएंगे। अरे बस जल्दी भगाओ गाड़ी को यार। चॉप यार तुझे गाड़ी कैसी लगी मेरी? अरे मैं मुझे गाड़ी वाड़ी नहीं देखने आता, अभी मुझे बहुत भूख लग रही है यार। चॉप यार वो सामने टोनी स्टार्क का घर है, मैं तो सोच रहा हूँ हम लोग कोई शॉर्टकट मार के जाएं। अरे बस शॉर्टकट के चक्कर में कहीं ऐसा ना हो कि हम लोग को शॉर्टकट हो जाए यार। नहीं नहीं यार चॉप ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। तुझे शायद पता नहीं कि तेरे हामिद भाई को गाड़ी बहुत ज्यादा ओपी चलाने आती है। अरे भाई वो तो मैंने देख लिया, आप इतनी दफा गाड़ी से एक्सीडेंट करके मर चुके हो यार। मगर यार चॉप आज मैं नहीं मरूंगा, क्योंकि अगर तो आज मैं मरा ना तो मेरे साथ तू और सिंचन भी मरोगे। अरे यार हम ऐसे क्यों बोल रहे हो, हम हम लोग को कुछ भी नहीं होगा। मजाक था सिंचन, ये तो बस एक छोटा सा मजाक था। और फाइनली हम लोग टोनी स्टार्क के घर के बाहर पहुंच चुके हैं। अभी हम लोग अंदर जाके देखते हैं कि कौन कौन आया है। अरे भाई गाड़ी यहाँ पे पार्क करनी होगी क्या यार? हाँ वैसे एवेंजर्स की गाड़ियाँ तो यहीं पे खड़ी हुई है। ये वाली गाड़ी मुझे बैटमैन की लग रही है और गाइस ये काली वाली गाड़ी कुछ ज्यादा ही ओपी है। और साथ में यहाँ पे न्यूज चैनल वाले भी आए हुए हैं। अरे भाई टोनी स्टार्क बहुत अमीर है ना यार। हाँ इसीलिए यहाँ पे न्यूज चैनल वाले आए हैं। और गाइस ये वाली गाड़ी भी काफी ज्यादा ओपी है। एक काम करते हैं कि हम लोग भी अपनी गाड़ी को यहाँ पे पार्क करते हैं। अरे भाई यहाँ पे नहीं पार्क करेंगे, अंदर लेके जाएंगे यार। ठीक है तो फिर यार चॉप हम लोग अंदर चलते हैं। सिंचन और चॉप ये वाला गेट खुल तो जाएगा ना? अरे भाई खुलेगा क्यों नहीं खुलेगा यार?
अबे वाह यार चौप, यहाँ पे तो हम लोग को कुछ ज्यादा इज्जत मिल रही है। अरे हम लोग भी तो एवेंजर्स के दोस्त हैं ना यार। हाँ वैसे हम लोग भी उन लोग के दोस्त हैं, मगर उन लोग की गाड़ियाँ बाहर पार्क हुई हुई थी, हम लोग पता नहीं क्यों अपनी गाड़ी को अंदर लेकर आ गए। अरे यार हम ना, क्योंकि हम लोग की गाड़ी बहुत ज्यादा ओपी है। ठीक है सिंचन, देखते हैं कि यहाँ पर कौन कौन आया हुआ है। अरे भाई यहाँ पे तो सब लोग आए हुए हैं यार। यहाँ पर हल्क भी है, डॉक्टर स्ट्रेंज भी है, फ्लैश भी है, हल्क बस्टर, बैटमैन और डेडपूल है। और एक सेकंड लगा, टोनी स्टार्क ने तो यहाँ पे अपना सूट भी पहन के रखा है। अरे भाई गाड़ी कहाँ पे पार्क करेंगे यार? चौप यार हम लोग अपनी गाड़ी को पार्क करते हैं ठीक यहाँ पर, ये वाली जगह ठीक है, फटाफट से मेरे साथ आओ। हामिद एक मिनट रुको, मेरी बात सुनो यार। हाँ हाँ चौप क्या हुआ? हामिद मुझे बहुत ही ज्यादा शर्म आ रही है यार। हैं चौप, शर्म वाली क्या बात है? अरे बहुत बड़ी पार्टी है ना, बहुत सबके सब अमीर लोग यहाँ पे खड़े हुए, मुझे शर्म आ रही है यार। तो यार चौप हम लोग भी तो अमीर हैं। अरे नहीं यार, हम हम लोग इतने ज्यादा अमीर नहीं है, हम मुझे बहुत शर्म आ रही है, हम लोग को वापस जाना होगा। सिंचन और चौप तुम लोग को कब से शर्म आने लग गई? अरे मैं आपको सच बताऊं क्या यार? हाँ हाँ सच बता, क्या हुआ? अरे मैं देखो टेबल खाली है यार, यहाँ पे बर्गर वर्गर है ही नहीं यार। अबे यार चौप मिल जाएगा, एक सेकंड मेरे साथ आ तो सही।
आओ आओ हाँ बेटी, हम लोग तुम्हें अपनी पार्टी में वेलकम करते हैं।
टोनी स्टार्क वो तो ठीक है, मगर तुमने तो यहाँ पे अपने आयरन मैन का सूट भी पहन के रखा है।
हाँ हाँ बेटी, हम लोग यहाँ पे बहुत ज्यादा पार्टी कर रहे हैं, तुम्हें भी हम लोग के साथ पार्टी करनी होगी।
हाँ हाँ जरूर, क्यों नहीं।
अरे यार चौप हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को तो डांस वांस आता नहीं है।
अरे ऐसे हम लोग को सिर्फ और सिर्फ खाने से मतलब है, हम लोगों ने कोई भी डांस वांस नहीं करना यार।
अच्छा ठीक है चौप, हम लोग खाने का वेट करते हैं। अरे वाह यार हाँ आप तो बहुत ज्यादा ओपी डांस कर रहे हो।
हाँ नहीं यार संजय, मुझे तो काफी ज्यादा मजा आ रहा है, तू भी यहाँ पे आ जा।
अरे नहीं हाँ मुझे डांस वांस नहीं आता, हाँ मुझे तो सिर्फ जंप करने आता है।
अच्छा चल ठीक है संजय, तू मेरी एक दो फोटो तो निकाल ले।
अच्छा ठीक है हामिद भैया, मैं आपकी पिक्चर लेता हूँ। मगर यार हामिद आप तो बहुत ज्यादा काले लग रहे हो।
हैं सिंचन काला लग रहा हूँ?
अरे हाँ ना हामिद आप बहुत ज्यादा काले लग रहे हो।
सिंचन मेरी बेइज्जती क्यों कर रहा है? अरे मैं वाकई में सच में मुझे बहुत ज्यादा काले कलुटे लग रहे हो यार।
अरे हाँ ना हामिद आपके तो कपड़े भी बहुत ज्यादा नूबड़े, आज आपने कपड़े भी चेंज नहीं किए।
हाँ मैं तो चड्डी बनियान में आ गया हूँ, तू मेरी पिक्चर ले।
अच्छा ठीक है हामिद भैया, मैं आपकी पिक्चर लेता हूँ।
हाँ मैं सिंचन पिक्चर कैसी आई है?
अरे यार हामिद बहुत ज्यादा ओपी पिक्चर आई है।
चल ये तो ठीक है, अभी मेरे साथ आके डांस कर।
अच्छा ठीक है हामिद भैया, मैं भी आपके साथ डांस करूंगा।
अरे आगा सिंचन और हामिद भैया तो यहाँ पे डांस कर रहे हैं, मगर मैं कैसे डांस करूंगा, मुझे तो डांस वांस आता नहीं यार।
अरे यार चौप देखो यहाँ पे कितना ज्यादा मजा आ रहा है, हम लोग पार्टी में आए हैं। हाँ हाँ चौप तुम भी डांस करो, हम लोग भी देखना चाहते हैं कि डॉगी डांस किस तरह करते हैं।
अरे मैं मुझे डॉगी मत बोलो यार।
अरे चौप हम लोग तो बस तुमसे मजाक कर रहे थे।
अरे मैं देखो मुझे क्या बोल रहा यार। कोई बात नहीं चौप, ये बस तेरे से मजाक कर रहा है, हम लोग बस एक मिनट में वापस जा रहे हैं। अरे भाई एक मिनट में नहीं, हम लोग को खाना भी खाना यार। वैसे यार चौप लगता है कि यहाँ पे खाना वाना नहीं है।
अरे नहीं नहीं हामिटी, यहाँ पे खाना है ना, तुम्हें खाना मिलेगा।
हाँ ठीक है टोनी स्टार्क, मैं बस यहाँ पे तुम्हारे बर्थडे के लिए आया था, मगर यहाँ पे मुझे कोई केक दिखाई नहीं दे रहा है।
हामिटी केक अंदर पड़ा हुआ है।
अच्छा चलो ठीक है, फिर मैं लेकर आता हूँ।
अरे नहीं नहीं हामिटी, तुम क्यों जा रहे हो, सिंचन या चॉप को भेज दो।
नहीं सिंचन यहाँ पे डांस कर रहा है और चॉप को तुम्हारे घर के रास्ते नहीं पता, तो मैं खुद ही जाके केक को लेकर आ जाता हूँ।
ठीक है हामिटी, संभल के लेकर आना, केक बहुत एक्सपेंसिव है।
हाँ हाँ तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करो। हाँ भाई हल्क तुम बताओ क्या हाल है? हाँ बेटी मुझे तो बहुत मजा आ रहा है डांस करके, तुम बताओ इतने दिनों बाद नजर आए। हाँ हल्क बस मुझे अपने कुछ ज्यादा काम थे, लेकिन देखो आज हम लोग मिल गए। हाँ बेटी बहुत मजा आ रहा है, हम लोग के साथ डांस करो। हाँ तुम लोग यहाँ पे कैरी ऑन करो, मैं बस तुम लोग के लिए केक लेकर आता हूँ। वैसे अगर एवेंजर्स में से सबसे ज्यादा अच्छा दोस्त हम लोग का हल्क ही है, आयरन मैन भी हम लोग का अच्छा दोस्त है और बाकी एवेंजर्स के साथ अभी तक हम लोग की ज्यादा अच्छी दोस्ती हुई नहीं है। अरे भाई केक लेकर आओ यार। अच्छा अच्छा ठीक है चॉप अभी लेकर आता हूँ। अभी फटाफट से टोनी स्टार्क के घर के अंदर जाता हूँ और यहाँ कहीं पे केक पड़ा हुआ होगा, मगर नहीं आएगा। यहाँ पर केक नहीं है, यहाँ पे तो फाउंटेन है। मैं यहाँ पे जाके चेक करता हूँ, इस वाले रूम में भी केक नहीं है। पता नहीं आएगा टोनी स्टार्क ने केक को कहाँ पे रख दिया है। हम लोग यहाँ पे जाके देखते हैं तो आएगा आप लोग देख रहे हो टोनी स्टार्क की पिक्चर भी लगी हुई है यहाँ पर। टोनी स्टार्क का मेंशन तो यार मानना पड़ेगा बहुत ही ज्यादा ओपी है। और ये इसका जिम है, मगर जिम के अंदर तो केक हम लोग को मिलेगा नहीं। तो मैं काम करता हूँ कि यहाँ पे जाके चेक करता हूँ। नहीं वैसे आएगा यहाँ पर भी केक नहीं है। टोनी स्टार्क से जाके पूछता हूँ कि केक आखिर है कहाँ पर। हम लोग को तो यहाँ पे कोई भी केक वेक दिखाई नहीं दे रहा है, मगर यहाँ से ऊपर भी रास्ता जा रहा है, ऊपर जाके देखता हूँ। घर तो आएगा वाकई में कुछ ज्यादा ही ओपी है, सीढ़ियों के साथ से फाउंटेन निकल रहा है। अब आप लोग बताओ क्या इतना ज्यादा ओपी घर भी किसी का हो सकता है क्या? एक काम करता हूँ इस वाले रूम के अंदर जाके देखता हूँ, मगर नहीं आएगा यहाँ पर तो केक नहीं है। लेकिन आप लोग देख रहे हो क्या सारे के सारे एवेंजर्स के वेपन्स यहाँ पे पड़े हुए हैं। ये कैप्टन अमेरिका की शील्ड है, ये थैनोस का हाथ है, और ये वाली चीज पता नहीं किसकी। और गाइस काफी ज्यादा वेपन्स है, हम लोग को बाहर जाना होगा। लगता है कि मैं गलत कमरे में आ गया, मगर पीछे एक और रूम भी है, यहाँ पे जाके चेक करता हूँ। मुझे लगता है कि गाइस यहाँ पर केक होगा, मगर नहीं यहाँ पर भी केक नहीं है। ये तो टोनी स्टार्क का ऑफिस है। और आप लोग देख रहे हो क्या गाइस शिनचैन कितना ज्यादा ओपी डांस कर रहा है। एक काम करता हूँ कि दूसरे रूम में जाके देखता हूँ, यहाँ पे तो हम लोग को केक मिल ही जाएगा, मगर गाइस ये तो टोनी स्टार्क का बेडरूम है और यहाँ पर भी केक नहीं है। तो फिर केक आखिर मुझे मिलेगा कहाँ पर? यहाँ पर एक और रूम है, यहाँ पे चेक करता हूँ। लगता है कि केक यहीं पर होगा। तो आप लोग देख रहे हो क्या गाइस फाइनली हम लोग को यहाँ पे केक तो मिल चुका है। अभी फटाफट से केक को उठा के नीचे जाता हूँ और फिर हम लोग केक काट के घर चले जाएंगे। केक तो मैंने उठा लिया, अभी फटाफट से मुझे बाहर जाना होगा। मगर एक सेकंड, ये क्या चीज लगी हुई है? ये मुझे पहले तो नहीं दिखाई दी है, लेकिन ये है क्या चीज? मुझे थोड़ा सा सामने से देखना होगा। अबे यार गाइस ये तो बॉम्ब है। गया मैं, मैं मर गया।
अरे यार चॉप इतना ज्यादा टाइम हो गया, हामिद भाई कहाँ पर है?
अरे से पता नहीं हामिद भाई अंदर केक लेने गए यार।
अरे यार टोनी स्टार्क हामिद भाई कहाँ पर है?
तुम्हारे हामिद भाई को मैंने अंदर केक लाने के लिए भेजा है, वो बस यहाँ पे आता ही होगा।
अच्छा ठीक है टोनी स्टार्क, मगर केक के अलावा और क्या क्या चीज है?
और बर्गर भी है, फ्राइज भी है, पिज्जा भी है, तुम क्या खाओगे?
अरे यार टोनी स्टार्क मैं तो सब कुछ खा जाऊंगा, मगर चॉप को बहुत ज्यादा भूख लग रही है, चॉप को दस बर्गर चाहिए।
मिलेंगे मिलेंगे, तुम लोग को दस बर्गर मिलेंगे।
अरे यार चॉप टोनी स्टार्क हम लोग को बोल रहा है कि हम लोग को दस बर्गर मिलेंगे।
अरे ऐसे हम लोग तो यहाँ पे बस बर्गर खाने के लिए आए हैं, पता नहीं हामिद भैया कहाँ पर रह गए यार।
अरे यार चॉप मैं अंदर जाके देखता हूँ।
अरे सिंचन तुम कहाँ पे जा रहे हो?
अरे यार टोनी स्टार्क मैं अंदर हामिद भैया के पास जा रहा हूँ।
अरे नहीं नहीं सिंचन तुम अंदर मत जाओ, हामिद भैया बस यहाँ पे आता ही होगा।
अरे यार टोनी स्टार्क मगर मैं तुम्हारे घर के अंदर क्यों नहीं जा सकता?
क्योंकि सिंचन मेरे घर के अंदर बहुत ज्यादा खुफिया चीजें हैं, तुम्हारा अंदर जाना मना है।
अरे सिंचन ये क्या बोल रहा है यार?
अरे यार चॉप ये मुझे बोल रहा है कि अंदर बहुत ज्यादा खुफिया चीजें और ये मुझे बोल रहा है कि मैं अंदर नहीं जा सकता हूँ। मगर यार टोनी स्टार्क मुझे ऐसा क्यों बोल रहा है?
अरे से मुझे तो कोई दाल में काला लग रहा है यार।
अरे हाँ यार चॉप मुझे भी दाल में बहुत ज्यादा काला लग रहा है। मैं एक काम करता हूँ कि हल्क चाचा को बोलता हूँ। अरे हल्क मेरी बात सुनो।
क्या हुआ सिंचन इतने घबराए हुए क्यों?
अरे यार हल्क तुम अंदर जाके हामिद भाई को लेकर आ जाओ, हामिद भाई का अंदर गए हुए बहुत ज्यादा टाइम हो चुका है।
अच्छा अच्छा ठीक है मैं जाता हूँ, पता नहीं मेरे दोस्त ने इतना टाइम क्यों लगा दिया।
अरे हल्क तुम कहाँ पे जा रहे हो?
टोनी स्टार्क मैं तुम्हारे घर के अंदर हामिद भाई को बुलाने जा रहा हूँ।
अरे नहीं नहीं हल्क तुम वापस आओ।
अरे नहीं नहीं टोनी स्टार्क फिक्र मत करो, मैं कोई भी चीज तोड़ूंगा नहीं। एक तो यार टोनी स्टार्क अपने घर से बहुत ज्यादा प्यार करता है और इसको पता है कि मेरा साइज बहुत बड़ा है, मैं किसी भी चीज को तोड़ सकता हूँ। मगर अभी मुझे अपने दोस्त hamid-t को ढूंढना होगा। टोनी स्टार्क ने केक तो ऊपर रखा था, लगता है कि hamid-t अभी तक ऊपर ही होगा। कहीं ऐसा ना हो कि hamid-t ने सारा का सारा केक खा लिया हो।
मगर यहाँ पे इतनी आग क्यों लगी हुई है? थोड़ा सा सामने जाके देखना होगा। अरे नहीं, ये तो मेरा दोस्त hamid-t है और बीच में केक भी है। मुझे जल्दी से आग को बुझाना होगा। आयरन मैन, बैटमैन, डेडपूल जल्दी से अंदर आओ, hamid-t को आग लग गई है।
अरे यार हल्क अंकल क्या हुआ?
शिनचैन चॉप तुम लोग भी जल्दी से अंदर आओ। ये आग कैसे लग गई यहाँ पर? मैं फटाफट से फूंक मारता हूँ, हल्क की फूंक बहुत खतरनाक होती है। आग तो यहाँ पे बुझ गई।
अरे हल्क क्या हुआ, तुम इतने घबराए हुए क्यों हो?
अरे टोनी स्टार्क देखो ना, hamid-t को आग लग गई। तुम्हारे घर के अंदर किसी ने बॉम्ब फिट कर दिया था।
अरे यार हल्क ये तुम क्या बोल रहे हो? मुझे फटाफट से हामिद भाई के पास जाना होगा। हामिद भाई आप ठीक तो हो ना?
नहीं नहीं यार शिनचैन, मैं बिल्कुल भी ठीक नहीं हूँ। मैं तो बस यहाँ पे अंदर केक लेने के लिए गया था और मैं जैसे ही बाहर आया यहाँ पे स्टिकी बॉम्ब्स लगे हुए थे और जैसे ही मैं उनको करीब से देखा था वो फूट गए और अभी लगता है कि मैं मरने वाला हूँ।
अरे यार हमने आप ऐसे मत बोलो, हमने आपको कुछ भी नहीं होगा, मैं आपको बचा लूंगा। अरे यार अरे मैं फटाफट से मेरे हामिद भाई को ठीक कर दो।
फिक्र मत करो, तुम्हारे हामिद भाई को हम लोग ठीक कर लेंगे। अभी हम लोग को केक लेके जाना होगा नीचे, मेरी पार्टी खराब मत करो।
अरे यार अरे मैं ये तुम क्या बोल रहे हो? हम लोग के हामिद भाई को चोट लगी है, हम लोग को हामिद भाई को बचाना होगा।
अरे नहीं नहीं फिक्र मत करो, hamid-t बच जाएगा। तुम लोग नीचे जाओ, हम लोग बर्थडे को सेलिब्रेट करेंगे।
अरे यार शिनचैन ये क्या बोल रहे हो यार?
अरे यार चॉप मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। चॉप हम लोग को ये बोल रहा है कि नीचे जाओ, हम लोग बर्थडे को सेलिब्रेट करेंगे, मगर हामिद भाई बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं।
अरे शिनचैन अभी हम लोग क्या करेंगे? हम लोग को हामिद भाई को बचाना होगा यार।
अरे यार अरे मैं तुम हम लोग के हामिद भाई को बचा लो, हम लोग तुम्हारा बर्थडे बाद में सेलिब्रेट करेंगे।
अरे नहीं नहीं मेरा बर्थडे अभी सेलिब्रेट होगा, चलो तुम लोग मेरे साथ।
अरे यार गाइस अभी मैं क्या करूं, हामिद भाई ने तो बोला था कि ये वाले एवेंजर्स बहुत ज्यादा अच्छे होते हैं, मगर ये लोग मेरे हामिद भाई को दोबारा से जिंदा भी नहीं कर रहे हैं। एक काम करता हूँ कि हल्क को बोलता हूँ, हल्क तुम प्लीज हामिद भाई को बचा लो।
हाँ शिनचैन मैं तुम्हारे हामिद भाई को बचा लूंगा, फिक्र मत करो।
अरे मैंने तुम लोग को बोला ना कि बाहर जाओ, निकलो मेरे घर से तुम लोग।
अरे यार अरे मैं मगर तुम हम लोग को ऐसा क्यों बोल रहे हो? हम लोग हामिद भाई को छोड़ के कहीं भी, भी नहीं जाएंगे।
अरे निकलो बाहर, तुम लोग को मैं बोल रहा हूँ, मैं अभी पता लगाता हूँ ये सब कुछ किसने किया है।
अच्छा ठीक है आयरन मैन, हम लोग बाहर चलते हैं, चॉप तुम मेरे साथ आ जाओ।
अरे शिनचैन हम लोग हामिद भाई को छोड़ के कैसे जा सकते हैं यार?
अरे यार चॉप हामिद भाई को कुछ भी नहीं होगा, तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करो।
मैं इतना हल्का हल्का क्यों फील कर रहा हूँ? और शिनचैन और चॉप कहाँ पर है? यहाँ पे तो हल्क और आयरन मैन भी खड़ा हुआ था, वो लोग कहाँ पे चले गए? एक सेकंड है गाइस, यहाँ पर तो एक धमाका हुआ था और यहाँ पर तो मेरी डेड बॉडी पड़ी हुई है। ये क्या हो रहा है मेरे साथ? कहीं मैं मर तो नहीं गया? नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, मुझे कुछ भी नहीं होगा, मुझे फटाफट से नीचे जाना होगा। मैं मर कैसे सकता हूँ? हम लोग तो यहाँ पे टोनी स्टार्क का बर्थडे सेलिब्रेट करने आए थे और एक सेकंड टोनी स्टार्क यहाँ पे खड़ा हुआ है, शिनचैन और चॉप भी यहाँ पर है और मेरा दोस्त हल्क भी यहाँ पे खड़ा हुआ है। अरे हाँ बेटी मर गया, तुम लोग यहाँ पे डांस क्यों कर रहे हो? हाँ बेटी को जल्दी से हम लोग को बचाना होगा।
अरे नहीं नहीं हल्क तुम इतने बड़े होकर रो क्यों रहे हो, फिक्र मत करो, hamid-t को कुछ भी नहीं होगा, हम लोग जल्दी से यहाँ पे केक काटते हैं।
अरे मगर केक तो hamid-t के साथ ही चला गया, हम लोग को hamid-t को बचाना होगा।
अरे यार चॉप लगता है कि ये लोग हम लोग की मदद नहीं करेंगे, हम लोग को खुद ही हामिद भाई को बचाना होगा।
ये लोग कैसी बातें कर रहे हैं, मैं तो इन लोग के सामने खड़ा हूँ। अबे शिनचैन और चॉप तुम लोग क्या बोल रहे हो? अरे शिनचैन तुम्हें कोई आवाज सुनाई दे रही है क्या?
अरे हाँ यार चॉप ये तो हामिद भाई की आवाज है।
हाँ हाँ शिनचैन और चॉप मैं तुम लोग के सामने ही हूँ। अरे आप कहाँ पर, हम लोग को दिखाई नहीं दे रहे यार। अबे यार चॉप बिल्कुल तेरे सामने खड़ा हुआ हूँ।
अरे यार हमने आप सचमुच में हम लोग को दिखाई नहीं दे रहे हो।
इसका मतलब ये है कि यार।
गाइस मैं मर चुका हूँ, सिंचन और चॉप मैं मर चुका हूँ। अरे वैसे क्यों बोल रहे हो यार? हाँ सिंचन और चॉप मैं मर चुका हूँ।
अरे यार हमने आपको किसने मारा? हमने मुझे आप बताओ कि मैं इन लोगों को छोड़ूंगा नहीं।
ये बात तो सिंचन मैं पता लगा लूंगा, मगर तुम दोनों कुछ भी मत बोलना, मैं भी सब कुछ पता लगाता हूँ। हल्क तुम्हें मेरी आवाज सुनाई दे रही है क्या? अरे हाँ बेटी, मुझे तो तुम्हारी आवाज हर जगह सुनाई देती है। हल्क एक सेकंड धीरे बोलो। हाँ बेटी तुम कहाँ पर हो? हल्क मैं ठीक तुम्हारे सामने खड़ा हुआ हूँ। हाँ बेटी तुम मुझे नजर नहीं आ रहे, सिर्फ तुम्हारी आवाज मुझे आ रही है। देखो हल्क मैं मर चुका हूँ और मेरी डेड बॉडी ऊपर पड़ी हुई है। अरे नहीं हाँ बेटी तुम्हें कुछ भी नहीं हो सकता। हल्क मैं मर चुका हूँ, मेरी डेड बॉडी ऊपर पड़ी हुई है, मेरी बात समझने की कोशिश करो, मुझे बताओ कि मुझे मारा किसने? हाँ बेटी किसने मारा होगा? डॉक्टर स्ट्रेंज ने मारा है, फ्लैश ने मारा है, हल्क बस्टर, बैटमैन, डेडपूल, इन सब ने मिलकर तुम्हें मारा है। देखो हल्क मुझे दोबारा जिंदा होना होगा। हाँ बेटी कौन जिंदा करेगा तुम्हें? सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर स्ट्रेंज तुम्हें दोबारा जिंदा कर सकता है। मुझे तो बहुत रोना आ रहा है, मेरा दोस्त हाँ बेटी मर गया। हल्क अपने आप को संभालो और खड़े हो जाओ।
तुम सबको मेरी आवाज आ रही है क्या?
हम लोग को आवाज तो आ रही है, लेकिन ये तो hamid-T की आवाज है।
हाँ आयरन मैन मैं hamid-T हूँ और मैं बिल्कुल तुम्हारे सामने खड़ा हुआ हूँ।
hamid-T तुम तो ऊपर केक लेने गए थे, लेकिन तुम हम लोग को दिखाई क्यों नहीं दे रहे हो?
क्योंकि मैं मर चुका हूँ।
अरे hamid-T तुम मर चुके हो तो फिर हम लोग को नजर क्यों नहीं आ रहे हो?
तुम में से मैं किसी को भी नजर नहीं आऊंगा, मैं नजर सिर्फ डॉक्टर स्ट्रेंज को आऊंगा। डॉक्टर स्ट्रेंज तुम्हें मैं दिखाई दे रहा हूँ क्या?
एक मिनट रुको, मुझे मैजिक करने दो। हाँ बेटी अभी तुम मुझे दिखाई दे रहे हो, लेकिन ये तो तुम्हारी आत्मा है।
और डॉक्टर स्ट्रेंज मेरी डेड बॉडी ऊपर पड़ी हुई है, मुझे तुमने मारा है क्या?
अरे दफा हो जाओ यहाँ से, मैं तुम्हें क्यों मारूंगा?
मुझे पता लगाना होगा कि मुझे मारा किसने। तुम लोग डांस वांस करना बंद करो।
तुमने मुझे धक्का कैसे दिया?
अबे डेडपूल एक सेकंड रुक जाओ।
नहीं रुकूंगा, तुमने मुझे धक्का कैसे दिया? तुम गरीब की तो यहाँ पे जगह ही नहीं थी, पता नहीं आ रहा है मैंने तुम्हें यहाँ पे क्यों बुलाया।
डेडपूल ने तो मुझसे लड़ना शुरू कर दिया है।
अरे यार हमने आप कहाँ पर हो?
सिंचन मैं तो यहाँ पर हूँ। अरे आप जिंदा कैसे हो गए यार? मुझे सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर स्ट्रेंज जिंदा कर सकता है। डॉक्टर स्ट्रेंज तुम एक काम करो कि मुझे फटाफट से जिंदा कर दो।
तुम्हें जिंदा करने के लिए मुझे तुम्हारी डेड बॉडी चाहिए होगी।
हाँ हाँ मेरी डेड बॉडी ऊपर ही है।
ठीक है फिर चलो मेरे साथ। अरे तुम लोग कहाँ पे जा रहे हो?
टोनी स्टार्क तुम एक सेकंड रुको, मैं डॉक्टर स्ट्रेंज के साथ ऊपर जा रहा हूँ, मुझे दोबारा जिंदा होना होगा। डॉक्टर स्ट्रेंज मुझे पता है कि आकाश मुझे हंड्रेड परसेंट दोबारा जिंदा करने वाला है।
ये देखो डॉक्टर स्ट्रेंज मेरी डेड बॉडी यहाँ पर पड़ी हुई है।
हाँ बेटी ये सब किया किसने?
डॉक्टर स्ट्रेंज ये तो मुझे नहीं पता, मैं तो बस यहाँ पे टोनी स्टार्क के बर्थडे के लिए आया था।
हाँ बेटी मैं तुम्हें अभी जिंदा करता हूँ।
हाँ डॉक्टर स्ट्रेंज प्लीज मुझे दोबारा जिंदा कर दो। पता नहीं आया मुझे मारा किसने।
मैं तो यहाँ पे टोनी स्टार्क के बर्थडे सेलिब्रेट करने आया था,
मुझे नहीं पता था कि ये लोग मेरे साथ ऐसे करेंगे।
हाँ बेटी अपनी डेड बॉडी के सामने खड़े हो जाओ।
डॉक्टर स्ट्रेंज मैं अपनी डेड बॉडी के ऊपर आ चुका हूँ।
हाँ बेटी बस एक मिनट वेट करो।
मैं जिंदा तो हो जाऊंगा ना?
हो जाओगे हाँ बेटी, तुम बिल्कुल जिंदा हो जाओगे।
लगता है कि मैं जिंदा हो गया।
हाँ बेटी तुम जिंदा हो गए, अभी चलो पार्टी में चलते हैं।
हाँ डॉक्टर स्ट्रेंज पार्टी तो हम लोग अभी अच्छे तरीके से करने वाले हैं। अभी मैं पता लगूंगा कि मेरे साथ ये सब कुछ किया किसने।
किसी को भी नहीं छोड़ूंगा यार, अभी मैं किसी को भी नहीं छोड़ने वाला हूँ। एक तो मैं यहाँ पे टोनी स्टार्क के बर्थडे के लिए आया था और इन लोगों ने मेरे साथ क्या किया। हाँ भाई डेडपूल तुमने मुझे मारा है ना?
अरे नहीं नहीं मैं तुम्हें क्यों मारूंगा?
टोनी स्टार्क तुम मुझे सच से बताओ तुमने मुझे मारा है?
मैं तुम्हें क्यों मारूंगा, मैंने तो खुद तुम्हें अपनी बर्थडे पार्टी में बुलाया है।
हल्क कहीं तुमने तो ये नहीं किया? अरे हाँ बेटी तुम दोबारा जिंदा हो गए, मुबारक हो।
वैसे यार हल्क ऐसा नहीं कर सकता है। देखो तुम लोग यहाँ पे डांस वांस छोड़ो और भाई फ्लैश तुम मुझे बताओ कहीं ये तुम्हारा काम तो नहीं है।
अरे पागल हो गए हो क्या? मैं ऐसा क्यों करूंगा?
ये लोग ऐसे नहीं मानेंगे।
अरे यार हाँ आप दोबारा जिंदा हो गए।
सिंचन मुझे डॉक्टर स्ट्रेंज ने दोबारा जिंदा किया है, लेकिन मैं पता लगूंगा कि मुझे मारा किसने। ये लोग मुझे ऐसे नहीं बताएंगे। सारे के सारे एवेंजर्स मेरी बात कान खोल के सुन लो, मेरे ऊपर अटैक हुआ है और मेरी जान चली गई थी, मगर डॉक्टर स्ट्रेंज ने मुझे दोबारा जिंदा कर दिया। हाँ बेटी, अगर तो तुम्हारी डेड बॉडी वहां पर नहीं होती तो तुम जिंदा नहीं होते। Thank you doctor strange, तुमने मुझे जिंदा किया। लेकिन मैं आज ये पता लगा के रहूंगा कि मुझे मारा किसने। हल्क तो ऐसा नहीं कर सकता, ये तो मेरा दोस्त है। डॉक्टर स्ट्रेंज ने मुझे दोबारा जिंदा किया है। पीछे यहाँ पे फ्लैश रहता है, Hulk buster, Batman, Tony Stark और यहाँ पे डेडपूल रहता है। मुझे तो शक डेडपूल पे हो रहा है। हाँ भाई डेडपूल मरने के लिए तैयार हो क्या?
अरे क्या हुआ तुम्हें, पागल हो क्या?
तुम सब लोग इस वाले घर के अंदर छुप जाओ।
अरे हाँ बेटी, हम लोग क्यों छुपेंगे?
हल्क बस्टर छुपोगे तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं तुम्हें यहाँ पे मार दूंगा।
अच्छा अच्छा ठीक है, हम लोग छुपते हैं।
हाँ भाई टोनी स्टार्क तुम नहीं छुपोगे क्या?
मैं अपने घर में क्यों छुपूंगा? तुमने जो पूछना है पूछो मुझसे।
टोनी स्टार्क देखो, मैं तुम्हारी बर्थडे पार्टी पे आना चाहता ही नहीं था, मगर तुमने मुझे बुलाया और फिर मैं तुम्हारी बर्थडे पार्टी पे आ गया, लेकिन तुमने ऊपर स्टिकी बॉम्ब्स को लगाया था।
अरे नहीं नहीं, मैंने नहीं लगाया था।
मुझे हल्क ने सब कुछ सच से बता दिया है और साथ में डॉक्टर स्ट्रेंज ने मुझे बताया कि ये सब कुछ तुमने किया है।
अरे नहीं नहीं हाँ बेटी, मैं ऐसा क्यों करूंगा?
तो फिर तुम क्या बोलना चाहते हो कि डॉक्टर स्ट्रेंज यहाँ पे झूठ बोल रहा है या फिर हल्क यहाँ पे झूठ बोल रहा है?
अरे हाँ हाँ बोल रहे होंगे।
वैसे आ गया टोनी स्टार्क का कॉन्फिडेंस लेवल तो कुछ ज्यादा ही ओपी है, मुझे लगता नहीं कि इसने मेरे ऊपर अटैक किया होगा। एक काम करता हूँ कि फ्लैश के पास जाता हूँ। हाँ भाई फ्लैश, तुम तो बड़ी अच्छी जगह पे छुपे हो, तुम्हें क्या मिला मुझे मार के?
मैं तुम्हें क्यों मारूंगा हाँ बेटी, तुम तो ना मेरे दोस्त हो ना ही मेरे दुश्मन हो।
देखो ऊपर स्टिकी बॉम्ब्स लगे हुए थे और बॉम्ब्स तो तुम्हारे पास होते हैं।
मेरे पास बॉम्ब्स नहीं होते, पागल हो क्या? निकलो यहाँ से।
वैसे यार गाइस मुझे लगता है कि फ्लैश का भी ये काम नहीं हो सकता है। नहीं यार गाइस फ्लैश ने मुझे नहीं मारा होगा। मुझे अभी थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है टोनी स्टार्क के घर के ऊपर बॉम्ब्स लगे हुए थे और यार गाइस बॉम्ब और ग्रेनेड तो सिर्फ और सिर्फ डेडपूल के पास होते हैं। मुझे लगता है कि डेडपूल ने मुझे मारा होगा। एक काम करता हूँ, देखता हूँ कि यहाँ पे कौन है। यहाँ पे बैटमैन छुपा हुआ है। हाँ भाई बैटमैन, डॉक्टर स्ट्रेंज और हल्क ने मुझे सब कुछ बता दिया है। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे मारने की?
मैंने तुम्हें नहीं मारा।
देखो बैटमैन अभी झूठ बोलने का कोई भी फायदा नहीं है। मुझे हल्क और डॉक्टर स्ट्रेंज ने सब कुछ सच सच बता दिया है।
मैंने तुम्हें नहीं मारा, हम लोग तो बस यहाँ पे पार्टी करने आए थे।
वैसे यार गाइस बैटमैन भी मुझे लगता है कि इसने मुझे नहीं मारा, इसके साथ मेरी कोई भी दुश्मनी नहीं है, मगर मेरी दुश्मनी तो किसी के साथ भी नहीं है। थोड़ा सा शक तो मुझे टोनी स्टार्क पे हो रहा है, क्योंकि यार गाइस ये बार बार सिंचन को अंदर जाने से रोक रहा था और जब हल्क मुझे बचाने के लिए आया था इसने हल्क को भी रोका था। मुझे तो लगता है कि टोनी स्टार्क ने सब कुछ किया है। और एक और बात सोचने वाली, आप लोग देख रहे हो कि टोनी स्टार्क का आज बर्थडे है, तो फिर इसने कॉस्ट्यूम क्यों पहन के रखा है?
हाँ बेटी, पता लगा तुम्हें किसने मारा है?
हाँ हाँ मैं पता लगा लूंगा, तुम एक मिनट रुको यहाँ पर। लेकिन मुझे जिसने भी मारा हुआ ना मैं उसको छोड़ूंगा नहीं।
हाँ हाँ पता लगा लो।
मेरा शक तो टोनी स्टार्क पर जा रहा है, मगर अंदर हल्क बस्टर खड़ा हुआ है, इससे जाके पूछता हूँ।
हाँ बेटे, इतनी बड़ी गन लेकर क्यों आ गए?
क्योंकि हल्क बस्टर मैं तुम्हें यहाँ पे मारने आया हूँ, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे मारने की?
अरे हाँ बेटी, मैं तुम जैसी चींटी को क्यों मारूंगा?
चींटी बोल रहे हो मुझे?
अरे हाँ तुम चींटी तो हो,
तुम्हारा क्या काम हम एवेंजर्स के बीच में, तुम यहाँ पर आए क्यों थे? मुझे टोनी स्टार्क ने यहाँ पे बुलाया तभी मैं आया हूँ, और मुझे भी यहाँ पर आने का कोई शौक नहीं है। तो ठीक है फिर मेरे ऊपर शक क्यों कर रहे हो? क्योंकि मुझे डॉक्टर स्ट्रेंज ने बोला है कि तुमने मुझे मारा है, अभी तुम मरने के लिए रेडी हो जाओ। अरे अरे नहीं नहीं, मशीन गन को पीछे करो, मैंने तुम्हें नहीं मारा। ये भाग क्यों रहा है? लगता है किसी ने मुझे मारा है। अरे टोनी स्टार्क बचाओ मुझे, hamid-T पागल वागल हो गया। थोड़ा सा शक मुझे हल्क बस्टर पे भी हो रहा है। वो यहाँ पे डेडपूल भी खड़ा हुआ है।
hamid-T, तुमने इतनी बड़ी गन क्यों उठा के रखी है?
क्योंकि डेडपूल मैं तुम्हें यहाँ पे मारने आया हूँ।
अरे नहीं नहीं, मुझे क्यों मार रहे हो?
क्योंकि तुमने मुझे मारने की कोशिश की थी।
ये ये, ये बात तुम्हें किसने बताई?
डॉक्टर स्ट्रेंज और हल्क ने मुझे सब कुछ सच सच बता दिया है।
अरे नहीं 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 नहीं, झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं वो लोग।
डॉक्टर स्ट्रेंज कैसे झूठ बोल सकता है, उसको तो सब कुछ पता होता है।
हाँ तो डॉ, डॉ, डॉक्टर स्ट्रेंज ने तुम्हें मारा होगा, उसके पास जाओ।
मुझे तो लगता है क्या गाइस ये सारी की सारी मस्ती डेडपूल की है। डेडपूल तुम्हारी कोई आखिरी ख्वाहिश है क्या?
अरे नहीं मारा मैंने तुम्हें, नहीं मारा, क्या कर रहे हो?
देखो तुम्हारे पास यहाँ पे ग्रेनेड भी लगे हुए हैं और मेरी मौत भी ग्रेनेड से हुई है।
अब अगर तुम्हें सब कुछ पता चल ही गया तो सुन लो, मैंने ही तुम्हें मारा है।
डेडपूल तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो?
क्योंकि मुझे तुम बिल्कुल भी पसंद नहीं हो। सारे के सारे एवेंजर्स ने तुम्हारे साथ दोस्ती कर ली है और मैं नहीं चाहता कि एवेंजर्स तुम्हारे साथ दोस्ती करें, इसीलिए जब तुम केक लेने के लिए गए थे तो मैंने चुपके से स्टिकी बॉम्ब को लगा दिया और तुम्हें मार दिया, लेकिन तुम्हारी किस्मत अच्छी है कि तुम बच गए।
मगर मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था?
तुम मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं हो। अभी मैं तुम्हें दोबारा मार के तुम्हारी डेड बॉडी को भी खत्म कर दूंगा और फिर डॉक्टर स्ट्रेंज भी तुम्हें नहीं बचा पाएगा।
एक सेकंड गाइस, ये तो मुझे ग्रेनेड मार रहा है, छोड़ूंगा नहीं मैं इसको, डेडपूल को मैं छोड़ूंगा नहीं। फटाफट से मुझे इसके पास जाना होगा। ऐसे कैसे ये मुझे मारेगा?
अभी तुम बिल्कुल भी नहीं बचोगे।
डेडपूल तुम्हारे ये वाले ग्रेनेड मुझे टच होंगे नहीं, मुझे डॉच करना अच्छे से आता है।
hamid-T रुकोगे तो सही ना तुम।
नहीं रुकूंगा मैं डेडपूल, तुम्हें आज मैं खत्म करने वाला हूँ। मैं मशीन गन से गोलियां तो मार रहा हूँ इसको, मगर गाइस अभी तक मर क्यों नहीं रहा है? नीचे काफी ज्यादा आग लग चुकी है, मुझे थोड़ा सा भागना होगा। बे यार गाइस डेडपूल तो कुछ ज्यादा खतरनाक निकला। ये सारी की सारी मस्ती डेडपूल की थी, लेकिन मैं इसको मारूं कैसे? मेरे पास तो अभी मशीन गन है, मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। इसने मेरे ऊपर अटैक किया तो किया कैसे? इतनी ज्यादा गोलियां मार रहा हूँ अभी तक मर क्यों नहीं रहा है?
मैं डेडपूल हूँ, डेडपूल को मारना इतना आसान नहीं है।
मरोगे तुम डेडपूल, अभी तुम मरोगे। एक काम करता हूँ कि इसके सर पे गोलियां मारता हूँ, फिर ये मरेगा। हम लोग को एवेंजर्स के पास आना नहीं चाहिए था। मुझे नहीं पता था कि अगर डेडपूल मुझसे इतनी ज्यादा नफरत करता है। shinchan और चॉप ने मुझे बोला भी था कि यहाँ पर मत आओ, मगर मैंने उन लोग की बात नहीं मानी। ये वाली जगह ठीक है, यहाँ से मुझे कोई भी रॉकेट लॉन्चर लगेगा नहीं और मैं डेडपूल को मारने वाला हूँ ढेर सारी गोलियां। अभी तो यार ये बचेगा नहीं, कब तक ये बचेगा मुझसे? इसको इतनी ज्यादा गोलियां मारूंगा ना कि ये हंड्रेड परसेंट मरने वाला है। मगर यार गाइस ये मर नहीं रहा है। इसको तो मैं हेडशॉट भी मार रहा हूँ मगर ये फिर भी नहीं मर रहा है। अबे यार गाइस ये कितना ज्यादा खतरनाक है, इसका कॉस्ट्यूम भी कुछ ज्यादा ही ओपी है। अबे यार गाइस ग्रेनेड मारा ये मुझे, ये मुझे मार देगा। और इस दफा अगर मैं मर गया तो मुझे डॉक्टर स्ट्रेंज दोबारा जिंदा नहीं कर पाएगा। यहाँ से छुप के इसको गोलियां मारता हूँ। अबे मर जा, मर क्यों नहीं रहा ये? नहीं यार गाइस ये ऐसे नहीं मरेगा, लेकिन इतना जल्दी मैं भी इसको छोड़ूंगा नहीं। ये कहाँ गया? अभी तो यहीं पर था। ये रहा गाइस, यहाँ पे खड़ा हुआ है। एक काम करता हूँ कि यहाँ से नीचे जाता हूँ और जैसे यार गाइस ये नीचे आएगा ना मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। इसको क्या लगा था कि मुझे मारना इतना ज्यादा आसान होगा? ये इसकी एक बहुत ही बड़ी भूल होने वाली है। यहाँ पे खड़ा हुआ है, अभी नहीं बचेगा गाइस, ये अभी बिल्कुल भी नहीं बचेगा। लगता है कि यार गाइस मर गया। फाइनली यार गाइस डेडपूल यहाँ पे मर गया, इसी ने मुझे मारा था। मगर बाकी सब लोग कहाँ पर हैं? लगता है कि सब लोग डर के भाग गए। अभी मुझे वापस से घर जाना होगा। चॉप तू यहाँ पे क्या कर रहा है? अरे मैं यहीं पे खड़ा हूँ, सब के सब लोग भाग गए मगर मैं नहीं भागा यार। सिंचन कहाँ पर है चॉप? अरे बस सिंचन गाड़ी के अंदर बैठ के आपका वेट कर रहा है यार। चॉप तुझे पता है मुझे किसने मारा था? अरे मुझे सब पता चल गया, हमने आपको डेडपूल ने मारा था यार। हाँ नहीं यार चॉप, मुझे डेडपूल ने मारा था, लेकिन यार चॉप मैंने अपना बदला ले लिया है। अरे मैंने आपको बोला था कि एवेंजर्स के पास हम लोग को आना नहीं चाहिए था यार। हाँ वैसे यार चॉप हम लोग की यहाँ पे कोई भी जगह नहीं है, हम लोग को वापस से घर जाना होगा। मगर चॉप सिंचन तो गाड़ी में नहीं है। अरे बस सिंचन गाड़ी में बैठा था यार। मगर यार चॉप सिंचन गाड़ी के अंदर नहीं बैठा हुआ। अरे बस सिंचन गाड़ी के अंदर ही होगा यार। अबे नहीं यार चॉप सिंचन गाड़ी के अंदर नहीं है। अरे भाई ऐसा कैसे हो सकता है यार? चॉप तू खुद ही देख ले, सिंचन यहाँ पे नहीं है। अरे बस सिंचन गाड़ी के अंदर बैठा था, मैंने खुद देखा था यार। अबे यार गाइस अब सिंचन कहाँ पे चला गया? अरे बस सिंचन हम लोग को कैसे मिलेगा यार? अबे यार गाइस मेरा छोटा भाई सिंचन पता नहीं कहाँ पे चला गया। सिंचन और चॉप ने मुझे मना भी किया था कि गाइस हम लोग को यहाँ पे नहीं आना चाहिए, मगर मैंने इन लोग की बात नहीं सुनी। आप लोग फटाफट से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो, उसके बाद सिंचन हम लोग को मिल जाएगा। हमने हम लोग को सिंचन को ढूंढना होगा यार। हाँ यार चॉप हम लोग के देखने वाले हम लोग के चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देंगे, उसके बाद सिंचन हम लोग को मिल जाएगा।
अरे यार जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो, हम लोग को सिंचन को ढूंढना होगा यार।
मिल जाएगा चॉप, सिंचन हम लोग को मिल जाएगा। तो यार मैं आप लोग से मिलता हूँ एक और गेम प्ले के अंदर। Till then take care and bye bye.